हेलो इस्ट्वेंट्स वेलकम टू एजुकेशन हब मैस यूट्यूब चैनल कुमाव यूनिवर्सिटी बियस्सी थर्ड सेमिस्टर हमारा जो एनलेटिकल जोमेट्री चला था आज उसका हमारा नेक्स लेक्चर है और आज हम करने वाले हैं एक्वेशन ओफ टेंजेंट प्ले प्लेन हम निकालेंगे अब देखो इस्ट्वेंट्स बात को बिल्कुल ध्यान से सुनना अभी तक हमने क्या बड़ा खाथा कि जब कोई स्पेर किसी प्लेन को टच करता है तब होता क्या है तब हमने कंडिशन अभी सीख रखी थी तो अब सुनिए फिर एक्वेशना है अधाए आधयर को टेंड कामने की एक्वेशन देखो जो आसे माले जाए मीरे का सिया सीक के लिट एक स्कुएर प्लस यू एक स्कुएर प्लस पूमि वाई फ्लस ट्व्लू जेर्स ड़ाश्बाबर जीरो पी औह स्पेर एक यह अपके पास V minus W and radius है वो गया आपके पास and radius बराबर कितना है R बराबर कितना अंडरूर U का square plus V का square plus W square minus का D इधनी बात तो आपको बिलकुल समझ में आती है तो देखो इस इस पेर मैं माले जाए इसको मैंने कहा गया है square one let Malia मैंने कहाँ दिया let spare A let spare A touch my spare A क्या का मैंने let spare A spare A है spare A है touch let spare A नहीं मैं ऐसा नहीं करता हूं देखो माले जाए मैं ऐसा करता हूं तिहां से सुनना देखो मतलब क्या है किसी इस्पेर में जो टेंजेंट प्लेन है ना टेंजेंट प्लेन यह अभी तक का तो क्या था यह जो टेंजेंट टेंजेंट का मतलब है इसपर्स वाली बात करता है इस पर से जैसे टेंजेंट लाइन करते हैं तो इस पर से रहा है तो यहां पर को इस इस पेर में जो प्लेन इस पर से कर रहा है उसकी समिक्रण निकालनी हुए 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 जो इस इस पेर में जो प्लेन इस पेर में जो प्लेन इस पर से कर रहा है इस पेर में जो प्लेइन इस पर सकर रहा है उसकी हमने का निकालने है समिकर निकालने है तो वो समिकरना कैसे आती है माले जै मैंने के दिया लेट प्लेइन प्लेइन टच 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 इस्पेर टच इस्पेर ए इन पॉइंट किस पॉइंट पर इन पॉइंट किस पॉइंट पर टच कर रहा है क ये वाला पॉइंट है हाह, ये वला पॉइंट है, X1, Y1, Z1, टेंजन्ट की बात करता है, और एक क्न का प्लेन वाली बात करता है, अगर मेरे सेकेंट पलेन ने क्या होगा, क्या होगा, अगर पलेन ने क्या उ PLAY माले जा, let plane touch the sphere a, in point, कोई plane touch कर रहा है, sphere a को, किस point पर, इस point पर, तब, then, equation of plane, equation of plane, अब देखो, equation of plane निकालते कैसे हैं, ध्यान से देखो, देखो, यह x square है न, इस एक x की जिएकर में क्या रख दूँगा, एक से रख दूँगा, यह मतलब यह point रख दूँगा, और यह question paper में आएगा, आपका, एक नमर का, इस्ट्ट्रेंस, नहीं, sorry, आप तो एक नमर का आती नहीं है, एक नमर का कह रहा हूं, चार नमर का question आएगा, तो देखो, कैसे, एक स्क्वाइर का होगे है, एक से इंटो एक से, तो एक से की जिएगे में एक point रख दूँगा, फिर प्लस, y, y1, फिर प्लस कितना, z, z1, फिर दखो यह, यहाँ पर को यू कॉमन आया, 2x है, मतलब x प्लस x, तो एक x तो वैसा ही रहूँगा, एक x की जिएगे में क्या रख दूँगा, x, one, clear, फिर आपके पास क्या होगा, v, फिर कितना हो जागा, y plus, y1, फिर प्लस, w, z plus, z1, फिर प्लस, d, बराबर, 0, यह हमारे पास क्या होगा, equation of plane, equation of plane, equation of plane, equation of plane, touch, t-o-u-c-h, touch, किसको touch कर रहा है, touch, sphere, a, clear, students, तो इसको नोट कीजिए, तो students, equation of tangent plane जो होती, मैंने आपको बड़े अच्छे से बता दी है, equation of tangent plane होती क्या है, आपके पास कोई एक sphere होगा, sphere में, जो इस पर सकरने वाला जो plane होगा, किसी point पर तो इस पर सकरेगा, माले जाए उस point पर इस पर सकर रहा है, x1, y1, z1, अगर कोई किसी sphere में, कोई plane किसी point पर इस पर सकर रहा है, तो equation of plane आपके पास क्या होगा, x माइन, देखो, 1x की जिगह x1, 1y की जिगह y1, 1z की जिगह z1, जैसे x square है, तो यह होगा x into x1, तो x into x हो गया न, तो 1x की जिगह x1, यह y square है तो y into y हो गया, एक y की जिगह y1, z square है तो z into z1, तो 1z की जिगह कितना z1, अब यहाँ पर क्या है, 2u भारा या, 2x है, तो x प्लस x लिख सकता है न, 2x हो, तो 1x की जिगह कितना x1, ऐसे 1y की जिगह कितना y1, तो अब बनाते हैं एक question, ठीक है न, तो लिखिए फिर एक ऐसी इसी तरजे पर प्रेक्वेशन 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 किस पॉइंट पर, at point 1, 2, or 3, at point 1, 2, 3, to the square, किस square पर, to the square, to the square, जो आपके पास square है, वो कितना है, पर पर पास, 3, x square, plus y square, plus z square, फिर, minus 2x, minus 3y, minus 2x, minus 3y, minus 4z, minus 22, बराबर कितना, 0, अब बात करते हैं, solution की, ठीका, अब देखो, find the equation of tangent plane, अब देखो, मेरे पास माल ले जाए, given is square, सबसे पहले मैं क्या लिखता हूं, जो मेरे को दिया है, अब इतना question लिखो, फिर आप लिखना, solution में, given is square, given is square, जो आपके पास square है, वो कितना है, 3, x square, plus y square, plus z square, minus, कितना, 2x, minus 3y, minus 4z, minus 22, बराबर 0, अब देखो, given is square में, यह हख को भी भी क्या, x square, y square, z square का coefficient of 1 होता है, ठीक है, ना, तो यहाँ पर से इसके बत्टे में 3 आजायगा, आएगा की नहीं, क्यों, तो यहाँ पर से कितना होता है, minus कितना होता है, only कितना होता है, एक वाई क्यों फिर कितना माइनस फूर अपॉर अपॉन कितना वजागा थी फिर कितना माइनस इस वट्री बराबर जिरो यह हुग इस प्यूरिक्विशन अप सनू कोस्जिन करह रहा है इस पिर एक बोल जैनर छी एन डर्णो थे सिंटा को स्पयर एक मतलब यही की चीज था टच करने वाले plane की equation निकालो गए रहा है, आई नी बास समझे में, क्या गए रहा है find the equation of tangent plane मतलब इस पर plane की समिक्रण निकालनी है at point इस point पर इस point पर इस point पर इस sphere के लिए इस point पर टच होने वाले plane की equation निकालो, ऐसा ही तो करें न तो क्याfunded मेरे पास, माले जई पर मुझे टंजेंट plane निकालना है मतलब मुझे क्या निकालना है यह निकालना है इस point पर निकालना है फिर आप प सम्नो में कैसे करूंगा आप ज़ो disappear होगा उस Lindsay जैसे ना माले जई आजए x Square है तो क्या करूंगा, एक x की जगह है, एक x की जगह है, तो मैं क्या, एक रख दूँगा, तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, किलियर है ना, फिर प्लस, y square है, तो y into y है, एक y की जगह मैं कितना रख दूँगा, 2 रख दूँगा, फिर प्लस, z into z, एक z की जगह मैं कितना एक रखदूंगा एक रखदूँगा फिर कितना हो जाएगा फिर मेरे पास माइनेस अप wynn00 यह टू था क्या मैं इसको वीधिडग सकता हुग क्या शॉइकता हूं उपान टू हो जाएगा स्वाइट से थी ध्या कितना हो फिर कितना हो गया बाइस बट्टा तीन बराबर कितना हो गया इस्टुएंट से जीरो इतना में तो इस्टुएंट सा आपको इतनी चीज़ां समझ मां आ गई होंगी तो अब इसको सॉलब करेंगे जो हमारे पास प्लस कितना हो जाएगा फिर प्लस कितना हो जाएगा फिर यहां पर से कितना हो जाएगा इसको अंदर इंटू किया तो कितना हो जाएगा माइनस का बहुत अच्छा फिर कितना हो जाएगा minus 2 z upon 3, फिर इसको अंदर इंटू गया, तो कितना हो जाएगा, minus का 2, कोई दिख़त नहीं होने वाली है, 3-3 गया, 2 गया फिर कितना हो गया, minus 22 upon 3, is equal to कितना हो गया, 0 हो गया, ठीक नहीं है, इसको सॉल पर कर दो, तो यहां पर से x, अब दिखो, यह x और यह x, एक साथ लिख दिया, मैंने, कोई दिख़त नहीं, फिर प्लस, यह y और y वाला कहां गया, minus y upon 2, एक साथ लिख दिया, फिर प्लस z, 3z, और z कहां है, मेरे पास यह है, तो z वाला मैंने, एक साथ दिख दिया, फिर कितना आजाएगा, फिर constant, constant क्या आया, minus one upon three क्या आया, minus one आया, minus two आया, minus country two upon कितना आया, three आया, गरावर कितना आदिया, zero आया, clear, बहुत पढ़िया, students, अगर वीडियो पसंद आ रहा है, तो वीडियो को like करें, channel को subscribe करें, पूरी वीडियो को, आप की तरह फैला दें, students, अब students, हम जो सोच रहे हैं कि अगर हमारे channel अच्छा grow करता है, आप लोग हमारा साहता करते हैं, तो हम जल्द से जल्द, बहुत ही जल्द मतलब, online बढ़ाना सोब देंगे आपको, पूरा आपकी, कोई सी भी university को, आप हमको बता दिए, हम यसी university के हैं, मैं वो syllabus देखूंगा, मैं उस के हिसाब से, आप अगर मेरी online class, YouTube में live class चलेगी, students, ठीक है न, चलिए, फिर आप आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर से कितना आजाएगा, देखो, यह 3x हो गया, आप दिहां से देखो, देखो, 3-2, 2x अपॉन कितना हो गया, 3 हो गया, फिर प्लस, 2-3, 4, मैं से 1 गया, तो कितना आजाएगा, 3y बढ़ते हैं, 2, 3-9, 9 मैं से 2 गया, तो कितना आजाएगा, 700 अपॉन 3, फिर प्लस, चलो इसको सौल बगडते हैं, तो यह तो भाईया, 3 common आया, तो कितना बढ़ते हैं, –1, –3, –1, तो यह बजगा, फिर कितना आजाएगा, –1 upon 3, –3, –22 upon 3, 3 common आया, तो बजगा, –1, –9, –22, तो यहां पर से कितना आजाएगा, फिर –32 upon 3, –32 upon 3, बराबर कितना होगा यह बजगा, फिर आपके पास, 0, ठीक है, तो यहां पर से आप तुमारे पास 3 common आया, 3 तुमने उदर भेज़ दिया, तो यहां पर से कितना आजाएगा, देखोए है, 2 X आया, फिर –3 common आया था, नहीं, 6 common आया, तो यहां पर से कितना जाएगा तो फॉर एक्स फिर फिर प्लस थ्री नैन वाई हो जाएगा फिर प्लस भाइन तो तो कितना जाएगा सब्सक्राइश एग फिर हो जाएगा माईनस बद दीज दुनि चौह सट भराबर बेदा जीरो यह आया हमारे पास क्या एक्वेशन ओफ equation of tangent plane equation of tangent plane और हमारे जो answer है हम किताब से match करेंगे तो कितना है 4x plus 9y plus 14z minus 64 is equal to 0 तो इसको नोट कीजिए